So guys welcome back to micro classes. हमारी मेरठ यूनिवर्सिटी और सहारनपुर यूनिवर्सिटी की B.Ed 1st year की क्लासेस चल रही है। आज का हमारा सब्जेक्ट है पेडागोजी ऑफ मैथमेटिक्स, मतलब ganit shikshan। गणित की है सेकंड क्लास है। आज का हमारा टॉपिक है ganit ka vikas कैसे हुआ है, मतलब गणित का जन्म कैसे हुआ है, गणित का विकास कैसे हुआ है, गणित की हिस्ट्री क्या है। आपके पेपर में ऐसे भी आ सकता है ganit ka etihas क्या है, ganit ka vikas क्या है। तो ये लॉन्ग में आता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अब इस क्वेश्चन को हम इस वीडियो में देंगे, देखेंगे कि आपको पेपर में कैसे कैसे लिखना है इसका आंसर। तो ganit ka vikas bataiye, ये भी आ सकता है लॉन्ग में, या ganit ka etihas क्या है ये भी आ सकता है। bharat me ganit ka vikas किस किस प्रकार से हुआ है, किन कालों के माध्यम से हुआ है, व्याख्या कीजिए। ऐसे भी है क्वेश्चन आपके पेपर में आ सकता है। History and development of mathematics. अब देखो लॉन्ग में आता है ये क्वेश्चन। अब लॉन्ग में आता है तो सबसे पहले हम कुछ इंट्रोडक्शन देंगे गणित के विकास के बारे में कि पहले लोग इस तरह से इमारत वगैरह कुछ बनाया करते थे, उसमें गणित का यूज किया करते थे, तो धीरे धीरे गणित का विकास होता रहा। तो हल्का सा इंट्रोडक्शन देंगे क्योंकि लॉन्ग क्वेश्चन में हम हमें हल्का सा बेस बनाकर चलना होता है। उसके बाद हम अपनी मेन हेडिंग की बात करेंगे नेक्स्ट पेज से। एक पेज हम इंट्रोडक्शन पर ही भर देंगे। गणित का इतिहास काफ़ी पुराना है। जितनी पुरानी मानव सभ्यता है उतनी ही पुरानी गणित भी है। प्राचीन काल, ये काल है, प्राचीन काल से ही मनुष्य गणित का इस्तेमाल करते आ रहा है। प्राचीन काल में बनाई गई इमारतें जिस तरीके से आज भी मौजूद हैं वह इस बात का साक्षी हैं कि प्राचीन काल के लोग गणित का प्रयोग जानते थे। अब देखो प्राचीन काल से ही लोग गणित का प्रयोग करना जानते थे क्योंकि प्राचीन काल में इमारत, घर वगैरह तुम्हें बनाते होंगे। जब घर वगैरह बनाते हैं तो हमें गणित का प्रयोग करना पड़ता है, जोड़ घटा करनी पड़ती है। अगर जोड़ घटा भी नहीं कर रहे हैं हम तो हमें मेजरमेंट तो लेना ही पड़ता है, या दीवार या इस पोल को हम जितना बना रहे हैं कितना लंबा हो गया है, कितना चौड़ा हो गया है, तो एटलीस्ट मेजरमेंट तो मापना तो पड़ेगा ही उसे। और जब हम कोई चीज़ माप रहे हैं तो वो क्या है, गणित है वो। इस प्रकार कहा जा सकता है कि गणित का इतिहास काफ़ी पुराना है जिसकी समय सीमा का आकलन नहीं किया जा सकता। प्रसिद्ध गणितज्ञ महावीराचार्य ने गणित के विषय में यहाँ तक कहा है कि बहुत अधिक प्रलाप करने से क्या लाभ है, इस सदाचार जगत में जो कुछ भी वस्तु है वह सब गणित के बिना समझना मुश्किल है। तो ये एक इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट है, ये आप लिख देना, लॉन्ग में आपको स्टेटमेंट लिखना जरूरी होते हैं। अब नेक्स्ट बात करते हैं प्राचीन समय में अरब देशों में। अब देखो भारत से जो गणित अरब देशों में गया है और अरब देशों से यूरोपीय देशों में गया है, न तो पहले गणित यूरोपीय देशों में था न अरब देशों में था। भारत में ही गणित का विकास अच्छा था और एक टाइम पर भारत विश्व गुरु था गणित के क्षेत्र में। लेकिन पहले क्या हुआ करते थे, ट्रेडिंग हुआ करती थी। अरब देश के जो व्यापारी थे वे भारत से सामान लेके जाया करते थे, मसाले वगैरह या कुछ और।
तो जब वे भारत आते थे तो भारत के जो इनकी मापन तोलन की पद्धति थी, मतलब गणित के नियम वगैरह, गणितीय पद्धति वे सीखते गए। व्यापारी जो भारत में आए उन्होंने भी भारत के गणित के नियम वगैरह, गणितीय प्रक्रियाएं भारत की सीखी और अपने देश में वे उसे लेकर गए, वहाँ से वह यूरोप गई। तो इस तरह से गणित पूरे विदेश में फैला और इसी वजह से, क्योंकि गणित की शुरुआत भारत से हुई है, जो ये हमारे नंबर हैं एक से लेकर नौ तक के जो नंबर हैं ये, इन्हें हम हिंदू अरबी नंबर बोलते हैं, क्योंकि ये हिंदू हिंदुस्तान से शुरू हुए हैं, अरब देश से होते हुए गए हैं, हिंदू अरबी नंबर कहलाते हैं इसी वजह से। तो हम कह सकते हैं गणित भारत की देन है इस विश्व को। प्राचीन समय में अरब देशों में गणित का ज्ञान नाम मात्र था। इस क्षेत्र में भारत बहुत अधिक प्रगति, तरक्की कर चुका था। व्यापार करने के लिए लोग अरब व अन्य देशों से भारत में आते थे और वे व्यापार के साथ साथ भारत की गणना की सरल पद्धतियों को भी सीख गए। उन्हीं के द्वारा गणित अन्य देशों में भी फैला। समय समय पर अनेक विदेशी जिज्ञासु भारत आए, उन्होंने यहाँ गणित का ज्ञान प्राप्त कर गणित को अपने देश तक पहुंचाया। अतः यह कहना गलत नहीं होगा कि बारहवीं शताब्दी तक भारत गणित के क्षेत्र में विश्व गुरु माना जाता था। तो यह है एक हल्का सा इंट्रोडक्शन हमने दिया, बाकी कुछ आप भी बता सकते हैं, आपके दिमाग में बेसिक सी चीज़ें कुछ आती हैं इंट्रोडक्शन में, आप वो लिख सकते हैं। गणित में bharat me ganit का शुभारंभ वैदिक काल से ही मिलता है। गणित के इतिहास को पांच खंडों में विभाजित किया जाता है। देखो, गणित के बारे में अगर हम जानना चाहते हैं, हिस्ट्री के बारे में पढ़ना चाहते हैं गणित की, तो हम छोटे-छोटे पीरियड में पढ़ते हैं कि इस पीरियड से इस पीरियड, इस पीरियड से इस पीरियड गणित में क्या विकास हुआ, गणित में क्या विकास हुआ, तो अलग-अलग पढ़ते हैं, इससे समझने में आसानी हो जाती है गणित को। तो हमने क्या किया, जो गणित का काल है उसे पांच भागों में विभाजित कर लिया है। आदिकाल, पूर्व मध्यकाल, मध्यकाल, उत्तर मध्यकाल और वर्तमान काल। इन भागों में हमने गणित को विभाजित कर लिया है। आदिकाल क्या है? 500 ईस्वी पूर्व, 500 ईसा पूर्व मतलब 500 बीसी, 500 बीसी तक जब से भी हमारी सभ्यता चल रही है तब से लेकर 500 ईस्वी पूर्व तक जो भी मैथ में प्रगति हुई है उसे हम आदिकाल में पढ़ते हैं। 500 बीसी कहाँ पर है? यहाँ पर है। तो जब से हमारी सभ्यता चली है तब से जो भी गणित में विकास हुआ है और 500 बीसी तक हम यहाँ पर पढ़ते हैं आदिकाल में। पूर्व मध्यकाल 500 से 400 ईस्वी तक होता है, 500 बीसी से 400 ईस्वी तक, यहाँ तक 400 एडी तक, 400 ईस्वी तक है। ये सेकंड पॉइंट है हमारा। इस तरह से ही हम आगे बढ़ते हैं। मध्यकाल में हमारा 400 ईस्वी से 1200 ईस्वी तक आता है। ठीक इसी प्रकार उत्तर मध्यकाल में 1200 ईस्वी से 1800 ईस्वी तक आता है और वर्तमान काल में 1800 ईस्वी के पश्चात का सारा समय आता है। तो एक एक करके इन्हें पढ़ते हैं कि किस टाइम में मैथ में क्या-क्या विकास हुआ। ऐसे ही हेडिंग बनाकर हमें अपने पेपर में भी लिखना होता है। सबसे पहला टाइम है हमारा आदिकाल 500 ईस्वी पूर्व तक, जब से हमारी मानव सभ्यता की शुरुआत हुई है, अनंत टाइम से मान सकते हैं हम, और 500 बीसी तक जो भी हमारा मैथ में प्रगति हुई है उसे हम आदिकाल में पढ़ते हैं।
आदिकाल का भारतीय गणित के इतिहास में अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान है। इस काल में अंक गणित व रेखा गणित का विकास किया जा चुका था। इस काल को वैदिक काल व उत्तर वैदिक काल दो भागों में बांटा जाता है। हम हम इस काल को भी दो भागों में बांट लेते हैं। पहला तो होता है हमारा एक हज़ार ईसा पूर्व तक, दूसरा होता है एक हज़ार से पाँच सौ ईसा पूर्व तक। तो सबसे पहले वैदिक काल की बात करते हैं हम, जो है एक हज़ार ईसा पूर्व तक। अब ये एक हज़ार ईसा पूर्व तक कैसी है? जो हमारा अनंत टाइम से चलता आ रहा है टाइम, ये एक हज़ार ये बीसी तक, ये हमारा पीरियड हो गया वैदिक काल। और इसके बाद हमारा 500 बीसी तक जो टाइम हुआ ये वाला, ये हमारा उत्तर वैदिक काल हो गया, ये उत्तर वैदिक काल हो गया। तो इस तरह से थोड़ा याद रखना इसे। जो वैदिक काल है इसमें शून्य तथा दशमिक स्थानमान पद्धति का विकास कर लिया गया था। देखो शून्य का प्रयोग वैदिक काल से ही चलता आ रहा है, लेकिन इस वाले शून्य का नहीं चलता आ रहा। जो ये हमारा जीरो है इसका प्रयोग नहीं चलता आ रहा है वैदिक काल से, लेकिन शून्य का प्रयोग चलता आ रहा है। क्योंकि वैदिक काल में हम जो गणित के सिद्धांत लिखते थे, वैदिक काल में भी वैदिक काल के बाद भी जो भारत में गणित के सिद्धांत लिखे जाते थे वे दोहों में लिखे जाते थे। जिस तरह दोहे होते हैं हमारे, श्लोक होते हैं, वो इस तरह लिखे जाते थे कि चार जोड़े पांच हुए, तीन घटाए सात, जब नहीं बचा कुछ हो गया आकाश। इस तरह से दोहा सा लिख दिया करते थे। हमें उससे समझना पड़ता था ये क्या कहना चाह रहा है, और उससे हमें सूत्र बनाना पड़ता था, ऐसे लिखते थे। तो वैदिक काल में शून्य का यूज कैसे करते थे? अगर हमें किसी ऐसी चीज़ के बारे में बताना होता था जहाँ पर कुछ नहीं है तो हम आकाश बोल देते थे वहाँ पर, आकाश, आसमान या फिर खाली, इस तरह के शब्द लिख देते थे हम, जिससे हमें पता चलता था कि यहाँ पर कुछ नहीं है, कि इसमें से ये गया तो कुछ नहीं बचा, मतलब तीन में से तीन गए तो आकाश बचा। इसका मतलब क्या हुआ, हम शून्य का तो यूज वैदिक काल से कर रहे हैं, लेकिन इस वाली शून्य का नहीं कर रहे हैं। इस वाली शून्य का यूज हमारा आर्यभट्ट के बाद से शुरू हुआ, आर्यभट्ट के टाइम से शुरू हुआ है। तब वैदिक काल में शून्य और दशमिक स्थानमान पद्धति, दशमिक स्थानमान पद्धति मतलब दहाई, इकाई दहाई सैकड़ा हजार होता है ना, तो दहाई तक का ज्ञान हो गया था हमें, जिसमें हमारा उन्नीस, पचास, इसके अलावा ये आता है नाइन्टी नाइन, तो दो अंकों तक की संख्याओं के बारे में हम जानकारी हमें हो गई थी, दहाई तक दशमीय स्थानमान की जानकारी हमें हो गई थी। इस पद्धति का आविष्कार हो गया था, दशमिक स्थानमान पद्धति का आविष्कार हो गया था। वेदों में संख्या और दशमिक प्रणाली का स्पष्ट उल्लेख मिलता है। यह गणित के क्षेत्र में भारत की अभूतपूर्व देन है। दशमिक स्थानमान पद्धति भारत से अरब गई और अरब से पश्चिम देशों में पहुंची।
इसी कारण अरब के लोग एक से नौ तक के जो अंक हैं इन्हें हिंदू अरबी अंक बोलते हैं, इंडो अरेबिक नंबर बोलते हैं। तो अरब के लोग ये जो हमारे न्यूमेरल्स हैं एक से नौ तक, इन्हें हिंदू अरबी अंक बोलते हैं। अब उत्तर वैदिक काल की बात करते हैं जो कि है एक हज़ार ईसा पूर्व से पाँच सौ ईसा पूर्व तक। इस काल में यज्ञ की वेदी को मापने के लिए एक रस्सी का प्रयोग किया जाता था जिसे सुल्फ कहा जाता था। सुल्भ, हमने एक रस्सी रखी हुई थी इस काल में, कुछ लंबाई थी उसकी फिक्स, उसे हम सुल्भ कहते थे, सुल्भ उसका नाम रखा हुआ था। और उस रस्सी का प्रयोग कर हम यज्ञ की वेदी बनाया करते थे, जो हवन कुंड है वह बनाया करते थे, मिट्टी या ईंटों वगैरह का सुल्भ के द्वारा बनाया करते थे। इसी कारण इस काल को हम सुल्भ काल भी बोलते हैं, पेपर में आ जाता है। वेदियों, वेदी मतलब हवन कुंड, वेदियों व उसके उपखंडों को सही सही मापकर कैसे बनाए, इससे संबंधित प्रश्नों को लेकर इस काल में रेखा गणित के सूत्रों का भी विकास किया जाने लगा था। अब देखो यहाँ पर हमें क्या अंक गणित के बारे में हो गया था कि अंक गणित की हमने यहाँ से शुरुआत कर दी थी अपने वैदिक काल में, लेकिन उत्तर वैदिक काल में हम रेखा गणित के बारे में रिसर्च करने लगे, रेखा गणित के भी नियम वगैरह बनाने लगे हम। इस काल में तीन सूत्रकारों के नाम उल्लेखनीय है, मतलब तीन हमारे जो मैथमेटिशियन है उनके नाम उल्लेखनीय है, बोधायन, कात्यायन और आपसम। ये है। अब बोधायन ने पाइथागोरस प्रमेय दी थी जिसे हम बोधायन सूत्र के नाम से जानते हैं, बोधायन सुलभ सूत्र के नाम से जानते हैं। बोधायन सुलभ सूत्र को आज सब पाइथागोरस प्रमेय के नाम से जानते हैं। बोधायन ने अंडर रूट टू का मान दशमलव के पांच स्थानों तक निकालने का सूत्र भी दिया। वैदिक साहित्य के साथ साथ इस काल में जैन साहित्यों में भी गणित का विस्तृत वर्णन मिलता है। सूर्य प्रगप्ति और चंद्र प्रगप्ति ये जैन के, जैन धर्म है उसके ग्रंथ हैं, ये जैन धर्म के प्रसिद्ध ग्रंथ हैं। सूर्य प्रगप्ति में दीर्घवृत्त का स्पष्ट उल्लेख मिलता है जिसे परिमंडल के नाम से जाना जाता है। अतः भारतीयों को दीर्घवृत्त का ज्ञान भी 500 ईसा पूर्व के आसपास ही हो चुका था, मतलब काफी ज्ञान हो चुका था भारतीयों को जो हमारे वैदिक काल व उत्तर वैदिक काल इस पीरियड में। नेक्स्ट है हमारा पूर्व मध्यकाल जो 500 ईसा पूर्व से 400 ईस्वी तक चलेगा। क्या ये 500 बीसी से 400 एडी तक चलेगा ये टाइम पीरियड। इसी में कहीं हमारे बीच में जीसस क्राइस्ट पैदा हुए थे यहीं पर। इस काल में लिखी गई पुस्तकों वक्षाली गणित, स्थानांग सूत्र, भगवती सूत्र, सूर्य सिद्धांत आदि को छोड़कर शेष कृतियां काल कवलित हो गई। मतलब ये कुछ बुक हैं, ये हमारे पास उपलब्ध हैं इस काल की, लेकिन बाकी जो बुक हैं वे काल कवलित हो गई है, नष्ट हो गई हैं या फिर नष्ट कर दी गई हैं, हमारे पास अभी उपलब्ध नहीं है। किंतु इन कृतियों और मध्ययुगीन आर्यभट्ट, ब्रह्मगुप्त आदि के उपलब्ध साहित्य से यह निष्कर्ष निकलता है कि इस काल में भी गणित का विकास पर्याप्त रूप से हुआ था।
इस काल में लिखित वक्षाली गणित कृति में गणितीय विधियों का व्यापक रूप में, व्यापक रूप से प्रयोग मिलता है तथा सूर्य सिद्धांत कृति में आधुनिक त्रिकोणमिति का विस्तृत वर्णन मिलता है। अब देखो ये सूर्य सिद्धांत है, यहाँ पर हमारा त्रिकोणमिति आ गया। अंक गणित और रेखा गणित पहले आ गए थे, त्रिकोणमिति हमारा यहाँ पर आ गया। नेक्स्ट बात करते हैं मध्यकाल, इसे हम स्वर्णकाल बोलते हैं। ये 400 ईस्वी से 1200 ईस्वी तक माना जाता है। क्यों बोलते हैं इस स्वर्णकाल? क्योंकि इस टाइम पर भारतीय गणित में काफ़ी सारा विकास हुआ। जो हमारे आर्यभट्ट, ब्रह्मगुप्त, भास्कराचार्य, जो हमारे महान गणितज्ञ हुए हैं, वो इसी काल में हुए हैं। गणितीय इतिहास में मध्यकाल को भारतीय गणित का स्वर्ण युग कहा जाता है, क्योंकि इस काल में आर्यभट्ट प्रथम, आर्यभट्ट द्वितीय, ब्रह्मगुप्त, श्रीधराचार्य, भास्कर, भास्कराचार्य, महावीराचार्य जैसे अनेक महान गणितज्ञ हुए हैं हुए हैं भी लिख लेना यहाँ पर आप। वेदों में जो सिद्धांत, नियम एवं विधियां सूत्र रूप में हैं, वे इस युग में जनसाधारण के समक्ष आई। तो जो वेदों में हमने सूत्र रूप में श्लोकों के माध्यम से जो सिद्धांत पढ़े थे, वे इन्होंने सरल रूप में सबको बताया। इन्होंने भी कुछ सूत्र में बताया, कुछ वैसे बताया सिद्धांत, लेकिन थोड़ा सरल करके बताया। ये जो हमारे गणितज्ञ हुए हैं इन्होंने। आर्यभट्ट, अब देखो ये जो हमने पढ़े हैं इनके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। आर्यभट्ट, आर्यभट्ट प्रथम की बात कर रहे हैं हम। आर्यभट्ट पटना के निवासी थे। इन्होंने अपनी पुस्तक आर्यभट्टीय में गणित के मूलभूत सिद्धांतों के सार को 121 श्लोकों में कह दिया है। तो आर्यभट्ट की प्रमुख पुस्तक कौन सी है? आर्यभट्टीय है, वेरी शॉर्ट क्वेश्चन। तो इस आर्यभट्टीय पुस्तक में इन्होंने 121 श्लोक लिखे हैं और उसमें गणितीय सिद्धांतों को बताया हुआ है। इसके अतिरिक्त आर्यभट्ट ने रेखा गणित के क्षेत्र में पाई का मान दशमलव के चार स्थान तक ज्ञात किया है। इसके अलावा भी आर्यभट्ट ने सबसे पहले बताया था कि सूर्य स्थिर है और पृथ्वी घूमती है। आर्यभट्ट को ही शून्य के आविष्कारक के रूप में भी जाना जाता है, लेकिन इसमें कंफ्यूजन है, हम फिक्स नहीं कह सकते कि आर्यभट्ट ने किया है, क्यों कहीं कहीं पर हम ब्रह्मगुप्त का भी रोल देखते हैं शून्य में कि ब्रह्मगुप्त के टाइम से हमारी शून्य का ये आकार आया है, तो ये कंफ्यूजन बनी रहती है इसमें, लेकिन हम आर्यभट्ट को ही मानते हैं फिर भी। भास्कर प्रथम की बात कर लेते हैं, ये रहा हमारा भास्कर। भास्कर प्रथम ने आर्यभट्ट द्वारा प्रतिपादित सिद्धांतों को ही और ज़्यादा विकसित किया था। नेक्स्ट बात करते हैं ब्रह्मगुप्त की। ब्रह्मगुप्त ने बीजगणितीय समीकरणों के नियमों का उल्लेख किया। 628 ईस्वी के आसपास ब्रह्मगुप्त ने शून्य की व्याख्या की तथा शून्य के नियम व सिद्धांत खोजे। इसके अलावा ब्रह्मगुप्त ने द्विघातीय समीकरण का हल भी बताया। द्विघातीय समीकरण वो x square plus y is equal to three, जी ऐसी समीकरण जिसमें दो घात हो। भास्कराचार्य अर्थात भास्कर द्वितीय ऐसे पहले गणितज्ञ थे, इनकी बात कर रहे हैं अब हम, जिन्होंने बताया कि अगर किसी संख्या को शून्य से भाग दिया जाएगा तब अनंत परिणाम प्राप्त होंगे। इसके अलावा भास्कराचार्य ने विभिन्न आकृतियों के क्षेत्रफल व घनफल के संबंध में सूत्र भी दिए। इनके द्वारा रचित मुख्य ग्रंथ सिद्धांत शिरोमणि है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
नेक्स्ट बात करते हैं उत्तर मध्यकाल की। 1200 ईस्वी से 1800 ईस्वी तक यह टाइम पीरियड चलता है इसका। इस काल में गणित के क्षेत्र में मौलिक कार्य अधिक नहीं हो सका। प्राचीन ग्रंथों पर टीकाएं इस काल की प्रमुख देन है। केरल के एक गणितज्ञ नीलकंठ, ये गणितज्ञ हैं, इन्होंने 1500 ईस्वी में जिया आर का मान ज्ञात किया और ये सूत्र दिया। जिया आर बराबर ये एक सूत्र है इनका, इसे हम ग्रेगरी श्रेणी के नाम से जानते हैं। उनके इस सूत्र का उल्लेख मलयालम पांडुलेख मुक्तिभाष में भी मिलता है, जिसे आज हम ग्रेगरी श्रेणी के नाम से जानते हैं। इस काल में नारायण पंडित, नीलकंठ, कमलकार, सम्राट जगन्नाथ नामक गणितज्ञों का महत्वपूर्ण योगदान रहा है। नेक्स्ट बात करते हैं हम वर्तमान काल की। ये 1800 ईस्वी से अब तक चलता आ रहा है, 2024 या 25 या जो, जो भी साल रहेगा तब तक रहेगा ये। इस युग में गणित के क्षेत्र में महत्वपूर्ण अनुसंधान हुए तथा सिद्धांतों का प्रतिपादन हुआ, जिससे गणित को नवीन दिशा प्राप्त हुई। इस युग में श्री रामानुजन का नाम विशेष रूप से उल्लेखनीय है। रामानुजन के अतिरिक्त इस युग में नरसिंह बापूदेव शास्त्री, स्वामी भारती कृष्ण तीर्थ जी महाराज तथा सुधाकर द्विवेदी के नाम प्रमुख हैं। रामानुजन को संख्या सिद्धांत, गणितीय विश्लेषण, स्ट्रिंग सिद्धांत और क्रिस्टलोग्राफी के योगदान के लिए जाना जाता है। इन्होंने शून्य और अनंत को हमेशा ध्यान में रखा और इसके अंतर संबंधों को समझने के लिए गणित के सूत्रों को प्रतिपादित किया। इन्होंने 32 साल की कम उम्र में गणित के तीन हजार आठ सौ चौरासी प्रमेयों का संकलन कर सभी को चकित कर दिया। ये रामानुजन के बारे में लिखा हुआ है ये बातें। स्वामी भारती कृष्ण तीर्थ जी महाराज आधुनिक युग में वैदिक गणित के प्रधान हैं। इन्होंने अपनी पुस्तक वैदिक गणित, अब ये वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आ गया, जो वैदिक गणित पुस्तक है ये किसके द्वारा रचित है? भारती कृष्ण कृष्ण तीर्थ जी महाराज के द्वारा। इनकी एक पुस्तक है वैदिक गणित, इसमें वैदिक सूत्रों को प्रतिपादित किया है इन्होंने। वैदिक गणित में इन्होंने वैदिक जो गणित है उसके बारे में हमें बताया है और उसमें निहित सिद्धांतों और विधियों को सरल, सुग्राह्य व सुस्पष्ट भाषा में प्रस्तुत किया है। तो इन्होंने अपनी इस पुस्तक में जो वैदिक वेदों में गणित है उसे आसान तरीके से हमें बताया है। सुधाकर द्विवेदी ने दीर्घवृत्त लक्षण, गोलीय रेखा गणित, समीकरण, मीमांसा, चलन फलन आदि अनेक पुस्तकों की रचना की है। साथ ही ब्रह्मगुप्त एवं भास्कर की प्रमुख टीकाएं लिखकर उन्हें सामान्य जनता के लिए भी सुलभ किया है इन्होंने।
तभी आज की हमारी क्लास थी। अब इसमें आपको हल्का सा पढ़ना पड़ेगा, टाइम पीरियड पढ़ना पड़ेगा और उनके बारे में पढ़ना पड़ेगा, कौन सा हमारा गणितज्ञ किस काल से संबंधित है और उसमें क्या क्या कार्य हुई। आसान पॉइंट तो ये नहीं है, लेकिन आपको हल्का सा पढ़ना होगा, आप पेपर में लिख सकते हैं और आपका लॉन्ग क्वेश्चन तैयार हो जाएगा। आई होप इस टॉपिक को अब आप समझ पाए होंगे। वीडियो अच्छी लगी हो आप इसे अपने B.Ed ग्रुप में दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। B.Ed की सभी सब्जेक्ट की डेली रेगुलर क्लासेस लेने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye, take care.